हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल टेक TechEeAdda पे। फ्रेंड चैनल पे नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना। तो अलजेब्रा सीरीज के जो मैथ ट्रिक वाली सीरीज चल रही है, इसमें आप आपको नंबर सीरीज के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो सम वाले होते हैं, जैसे one plus two plus three plus five दे दिया टोटल हंड्रेड तक, अब उनका सम पूछेगा तो उसके लिए पांच फार्मूले होते हैं। इसी तरह आपको इवन नंबर का सीरीज होता है, ऑड नंबर का सीरीज होता है, तो इवन वाला भी हो जाता है, ऑड नंबर वाला भी सीरीज। तो सब के सबको हम यहाँ पे आपको फार्मूला के माध्यम से कराएंगे, प्लस उसका एग्जाम्पल भी एक लगवाएंगे। तो पहला जो होता है वो आपका sum of first and natural number, जो आप हिंदी में इतना तो आपको हिंदी पता ही होगा, ज़्यादा इंग्लिश नहीं है इसमें। Sum of all first and natural number, इसका जो फार्मूला होता है वो N N plus one by two होता है। इसका हम आपको एग्जाम्पल करवा देंगे, फिर आपको समझ में आ जाएगा। आप बस फार्मूला को आप सबको याद होगा, लेकिन एक रिवीजन हो जाएगा आपका। N N plus one by two, इतना आपको याद हो गया। देखिए आपको ये इसका एग्जाम्पल दे देते हैं। नेचुरल नंबर क्या होता है, जैसे one two three four five six seven, एक सौ पाँच तक ये सीरीज गई है। टोटल इसमें एन जो होता है एन नंबर, तो एक से लेकर एक सौ पाँच के बीच में कितने नंबर होंगे, एक सौ पाँच। तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, एक सौ पाँच। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, एन लास्ट नंबर नहीं है, एन टोटल नंबर नंबर है। जैसे एक से एक से पाँच के बीच में एक सौ पाँच नंबर है। अब जैसे ये ऑड नंबर होता, एक होता, तीन होता, फिर एक सौ पाँच होता, तो वहाँ पे एन की वैल्यू एक सौ पाँच नहीं होती। अब यहाँ पे एन सीरीज है, टोटल कंटिन्यू सीरीज है, तो एन की वैल्यू हो गई एक सौ पाँच। एन प्लस वन कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच प्लस वन बाई टू। जब इसको आप करेंगे गुणा करके फिर भाग देंगे तो आएगा टोटल फाइव फाइव सिक्स फाइव। तो ये पहला आपका सीरीज ख़त्म हो गया। अब इसके बाद नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट वाले में क्या है, sum of first and odd number. Odd number का मतलब आपको होता है विषम संख्या। अब विषम संख्या कौन सी होती है, पहले फर्स्ट एक हो गई, तीन हो गई, पाँच हो गई, सात हो गई, इस टाइप वाली जो सीरीज होंगी वो हो जाएगी आपकी विषम संख्या। तो इसका फार्मूला सबसे ईजी होता है। आपको नंबर ऑफ टर्म निकालना है। जैसे इसमें देखिए एक दो तीन चार, तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर, इन टोटल का सम हो जाएगा फोर का स्क्वायर। तो एन की वैल्यू आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एन लास्ट नंबर नहीं होता। अब यहाँ पे एन स्क्वायर होगा। अब इसका देखिए हम एग्जाम्पल कर लेते हैं। अब जैसे कि वन दे दिया, थ्री दे दिया, फाइव दे दिया, सेवन दे दिया और नाइन दे दिया। टोटल नंबर ऑफ टर्म कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गए। फार्मूला होता है एन स्क्वायर। तो एन बराबर कितना हो गया फाइव, ऑड नंबर है ये, और ऑड नंबर का देखिए सीरीज है, तो एन स्क्वायर कितना हो गया फाइव स्क्वायर, फाइव स्क्वायर कितना हो गया ट्वेंटी फाइव, आराम से आपका आ गया पच्चीस। अब एक बार और रिवीजन करा देते हैं आपका।
देखिए sum of all n first natural number कितना होता है, n n plus one by two. ठीक है, इसका एग्जाम्पल आप देख लीजिए, एक से लेके एक सौ पाँच तक दिया है, एक सौ पाँच इंटू एक सौ पाँच plus one by two five five six five. अब इसके बाद sum of n odd number का होगा n square one three five seven nine, n square n square कितना हो गया, फाइव स्क्वायर। दो टाइप के आपके ख़त्म हो गए। अब नेक्स्ट टाइप का हम देखते हैं, sum of n even number. Sum of n even number, even number मतलब होता है सम संख्या। अब सम संख्या जो होता है वो होता है आपका दो से स्टार्ट होगा, दो चार छः आठ हो गया। अब यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नंबर ऑफ टर्म कितने हैं, एक दो तीन चार, चार नंबर ऑफ टर्म हो गए। तो एन की वैल्यू यहाँ पे रखेंगे आप चार, चार प्लस एक, टोटल कितना हो जाएगा, चार गुणे पाँच बीस। तो एन एन प्लस वन, ये फार्मूला आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए ऑड वाले में हो जाएगा एन स्क्वायर, इवन वाले में हो जाएगा एन एन प्लस वन। अब इसका हम एग्जाम्पल भी आपको कर लेते हैं। जैसे दो है, चार है, पाँच है, दो चार छः से लेके सौ तक है। अब टोटल जैसे दो से लेके दस तक चलेंगे तो टोटल उसमें होते हैं पाँच विषम पाँच सम, तो टोटल यहाँ पे इवन नंबर है। तो उसी तरह दो से लेके सौ के बीच में हो जाएंगे पचास इवन नंबर, पचास ऑड नंबर। तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एन की वैल्यू हो जाएगी दो से लेके सौ के बीच में पचास नंबर आएंगे जो इवन होंगे। एन की वैल्यू हो जाएगी यहाँ फिफ्टी, तो आप यहाँ पर रखेंगे फिफ्टी, फिफ्टी प्लस वन, पचास गुणित इक्यावन कितना हो जाएगा, बाईस सौ पचास। अब अगला देखते हैं, sum of square of the first n natural number. अब यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट है, ये वाला जो फार्मूला है इसको आपको याद रखना पड़ेगा। देखिए ऑड वाला सबसे ईजी था, एन स्क्वायर, इवन वाले में एन एन प्लस वन, सीधा गुणा कर देंगे, और टोटल नेचुरल नंबर है तो n n plus one by two, तो तीनों आपको याद हो गए। अब ये चौथा है, ये थोड़ा सा ट्रिकी है, इसको आप याद कर लेंगे, दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे तो। स्क्वायर वाले नंबर में जैसे एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, देखिए ऑल एन नेचुरल नंबर है ना, नेचुरल नंबर के बीच में कुछ गैप नहीं आएगा, कहीं से भी स्टार्ट होगा, जैसे पाँच से भी स्टार्ट होगा, पाँच छः सात आठ नौ लगातार चलता जाएगा। तो उसका जो फार्मूला होता है n n plus one two n plus one upon six, ये आप एक बार और बोलिए, n n plus one two n plus one upon six. अब यहाँ पे एग्जाम्पल देख लेते हैं। अब जैसे दिया है एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस तीन का square plus dash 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 ten का स्क्वायर है। टोटल नंबर ऑफ टर्म कितना हो गए, एन नेचुरल सीरीज है तो इसके बीच में टोटल नंबर ऑफ कितने हो गए, एक दो तीन से लेके यहाँ तक टोटल दस। तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, टेन। इसका आपको फार्मूला हम बताए थे n n plus one two n plus one upon six. N की वैल्यू हमने यहाँ टेन रख दी। अब इसके बाद एन प्लस वन हो जाएगा ten plus one, two n plus one, दो गुणित दस प्लस वन अपॉन सिक्स। तो मल्टीप्लाई करेंगे दस गुणित ग्यारह गुणित इक्कीस बटे छः, तो यहाँ पे दस आपका कटेगा पाँच और ये बचेगा नीचे तीन, तीन से फिर इक्कीस काट देंगे सात बार में, तो आपका टोटल कितना हो जाएगा seventy seven into five, three eighty five, तीन सौ पचासी आपका आंसर आ जाएगा। अब ये आपका लास्ट बचा हुआ है, sum of cube of first n natural number. अभी हम क्या बताए थे स्क्वायर वाले, मतलब कि एन स्क्वायर, क्यूब का मतलब होगा एन क्यूब, जैसे एक क्यूब से लेके टोटल एन टर्म्स तक क्यूब। तो sum of cube of first natural number, अभी आपको इसका एग्जांपल भी करवा देंगे, तो आप सबसे पहले फार्मूला इसका याद करिए। इसमें क्या होता है, n n plus one upon two, पूरे ब्रैकेट लगाएंगे बड़ा वाला, उसके बाद का square, n n plus one upon two का होल स्क्वायर, पूरा ब्रैकेट में डालेंगे, उसके बाद होल स्क्वायर। अब यहाँ पे इसको देख लेते हैं, जैसे एक का क्यूब प्लस दो का cube plus dash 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 छः का क्यूब। एन की वैल्यू सबसे आपको इंपॉर्टेंट है, एक से लेके छः के बीच में कितने नंबर आएंगे, सिक्स, तो एन बराबर कितना हो गया सिक्स। अब ये क्यूब है, क्यूब का हमने बताया आपको n n plus one by two का होल स्क्वायर, एन की वैल्यू यहाँ पे है six into six plus one by two, तो छः गुणित सात बटे दो का होल स्क्वायर। टोटल आएगा छः गुणित सात, तो दो से ये कटेगा तीन बार में जाएगा, सात तरीके इक्कीस, तो इक्कीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार सौ इकतालीस। आशा करते हैं आपको ये सीरीज अच्छा लगा होगा। इसी तरह के चार और भी लेक्चर चढ़ चुके हैं और आगे भी हम फ्यूचर में सारे वीडियो आपको चढ़ाते जाएंगे शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से, ताकि आप एग्जाम के पहले इसको आराम से रिवाइज करिए, इसके क्वेश्चन लगाइए। क्योंकि देखिए एग्जाम में आप ये मत समझिए कि पूरा एक चैप्टर पढ़ेंगे फिर उसके पचास क्वेश्चन लगाएंगे, तो वैसा करते करते एग्जाम आपका हो चुका। आपको नंबर ऑफ जितने भी अलग-अलग वेरिएंट के क्वेश्चन होंगे सबको आपको टच करके जाएंगे, तब आपका स्कोर अच्छा होगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और thank you for watching this video.